ये रौबदार शेर्णी है किंकी टेल उन पाँच शेर्णीयों में सबसे बड़ी जिन से मिलकर बना है ये खुंखार जुंड नाम है सौसज ट्री प्राइट जुंड का सर्माइदार है एक रौबिला नर नाम है किपूली और उसके दो नौजवान साथ ही जो जुंड में ही पले बढ़े हैं भरपूर सौगातु वाला इलाका है उनका और इस इलाके के बीचों बीच खड़ा है एक सौसज ट्री जिससे जुंड का नाम पड़ा है हाला कि किपूली और उसके साथियों का अभी तक इन मादाओं से कोई बच्चा नहीं हुआ है लेकिन सौसज ट्री प्राइड एक मजबूत जुंड है जिसकी बे खौफ अगवा है किंकी टेल साथ मिलकर जबरदस पहर बरपाते हैं ये दुश्मन और शिकार दोनों पर उनका पसंदीदा खाना है भैसा लेकिन ये भारी भरकम जानवर कड़ी टक्कर देते हैं हर तरह से लैस शिकारियों तक को अब इस भैसे को मारने के लिए जरूरी है जुंड का एक तेज तर्रार शिकारी जथा होना गानगोर बारशूं के इस मौसम में आस्मान से हफ्टों तक लगातार बरसता है पानी अब हाला चाहे जैसे भी हूँ किंकी ठेल और उसके जुंड को पेट तो भरना ही है न शिकार में हरी को निभाना पड़ता है अपना किर्दार और एक अगर ठक जाए तो दूसरा का मान संभालता है दीरे धीरे बड़ी तरकीप से अपने शिकार को ठका देते हैं वो तलवार की धार पर टिका होता है पलड़ा मान सहारी और विशाल शाकाहारी के बीच लेकिन सौसच ट्री प्राइड इस खेल में खोब माहिर है किंकी टेल के अगवाई में वो आखरी हमले के लिए ताकत जटाते हैं आखर कार दान्तों और बंजों के लगातार हमले से पस्त भेंसा घुट्राइड पाचाहारी के लिए ताकते हैं पूटने टेक ही देता है जंग के बदनुमा दाहू में रंगा जुन्ट थोड़ा दम भरने के बाद हाद साफ करता है जंग में मिले इनाम पर वीरानों में जान की कोई गुर्बानी जाया नहीं जाती शेरों की रवानगी के बाद बचे चीथरे बहतों का पेट भरते हैं कुद्रत का तरीका है ये और ऐसे ही हालातों में हर जीव जिन्दगी के उतार चड़ाव सहने को मजपूर है छूट किसी को भी नहीं चाहे वो भारी भर कम हो या कोई शर्मीला भर पेट खाना मिला है जुन्ट को फूले पेटों की बेचैनी दूर करने को लंबी तानने से बहतर और क्या होगा भला इधर वो छाया में जपकी लेंगे और उधर उनके शरीर के दमदार डाइजस्टिव सिस्टम्स अपना काम पूरा करके उनमें फिर से इतनी फूर्ती भर देंगे कि वो अपने अलाके में आगे बढ़ सके पेट की भूख शान्त होने पर कि पूली और शेर्णियों में से एक अपनी एक दूसरी भूख मिटाने पर ध्यान देते हैं कुन्बा बढ़ाने की सौसच ट्री प्राइड की आस है उनकी बीच उभरता की रिष्टा साढ़े तीन महीने लगते हैं उनकी कोशिशों की काम्याभी सामने आने में ये नन्हा जुर्रीदार चहरा सौसच ट्री प्राइड की अगली पीड़ी की जलक है अपने बूते उठाने के लिहाज से बोज कुछ ज्यादा इभारी है इन नन्ही कंदु पर खास कर एक ऐसे खत्रों से भरे आलाके में इस जिन्दकी कुपालनी पोसने और इसकी हिफाज़त करने में जुन्ट अपनी पूरी ताकत लगा देगा लेकिन हालात नासाज हैं इसके लिए ये एक नामुम्किन सफर है असल में तो जिन्दकी के शुरू होने से पहले ही इसका खत्म होना बंधा है इस जैसे बहुतों के लिए मार्च अपरेल और मई में ज्यादतर वक्त बारिश की जड़ी लगी रहती है इस मूजला धार बारिश को जेल जाना बाएं हाथ का खेल है शेरूं के लिए ये वो ताकत है जो जान फूखती है उनके इलाके में भूमत्य रेखा की बारिश रिफ्ट वाली की उपजाओ मिट्टी को सराबोर करके घास की हरी चादर से ठक देती है मसाय मारा के इन मैदानों को और फिर इस हरे भरे मंजर में अंगडाई लेते हैं जीवन के तमाम रंग जो अगले कुछ महीनों के लिए सेरंगेटी से बाहर खीच लाते हैं एक से दूसरी जगा जाने वाले जुंडों को इस बीच किंकी टेल और सौसच ट्री फ्राइट को इन उपजाओ विरानियों के पेश के हर शिकार पर हाथ साफ करना होगा कई दिन बीच गए हैं उन्हें अब भार पेर खाना खाए दूर से आती आवासे किसमत आजमाने को ललचाती हैं उन्हें कुछ देर के लिए दूप से नहाए मैदानों की तरफ जंग का मैदान सच चुका है लेकिन उनसे पहले तो दूसरे पर भक्षी पहुँच चुके हैं वहाँ लकड बग्धों का एक जद्था जुन्ड को ललकार कर अफरा तफरी मचाते हुए हमले की तयारी में है हादों को परक्ते हुए कमजोर को दबोच लेता है मैसे मुकाबला करते हैं लेकिन लकड बग्धों की तादाद लकड बग्धों को ही कामयावी दिलाती है लकड बग्धे भलेत आदाद में ज्यादा है लेकिन भूखा सौसिज ट्री प्राइद भी कितनी आसानी से कहा मानने वाला है किपूली और उसके साथ ही नर इलाकाई मामलों से भले साथने पढ़ते हों फर खाने के मामले में कोई किसी का सगा नहीं होता लिकिन इस शिकार से सभी का पेट भर सकता है जल्दी ही जुन्ड लूट का माल आपस में बाट लेता है और हमेशा की तरह इन वीरानियों के हाद से एक कुन्बे से कहीं ज्यादा का पेट भरते हैं कर दो पेट इन वीराद भरते हैं कर दो जो भरते हैं कर दो दो आपस्ट आपस्ट लालज की अपनी जंग के निशान लिए कि पूली हवा में तेरती, मन को ललचाती, दूसरी महक पकड़ता है मिलन के जोश में है ये शेरनी जंड में बच्चे नहीं है, लेहाजा अपनी तादाद बढ़ानी के लिए ये तो करना होगा इन्हें इस बार छोटा नर बड़े के लिए रुकावट नहीं बनता लड़ने का तो एक ही नतीजा निकलना था जबकि इस कवायत का मकसद है सौसर्ज ट्री फ्राइड की तादाद बढ़ाना न कि कम करना पिछले से ज्यादा कारगर साबित करना होगा इस मिलन को आखिर सवाल कुन्बे की इस सद का है आग बारश की ही तरह ये भी मारा एकोसिस्टम का हिस्सा है और घनी घास इंधन की कमी कहा होने देती है बेलगाम बढ़ती आग जुन्ड की सब्ज शिकारगाह को देखते ही देखते बरबादी की चादर से ढख देती है गर्म राक से कुल बुलाकर उठ खड़ी होती है एक नई जिन्दगी ज्यादा वक्त नहीं लगता नई शाखों को शाकहारियों को लुभाने में और शेर तू इंतजार में है ही हाला कि आग की तपिश से तो वो भी अच्छूते नहीं रहते हैं अंधेरे और घास के अंच्छूए जाड़ूं की मदद से वो लगाते हैं खात काम्याबी मिलेगी तो तरकीब और ताल में उसे आज रात एक बार फिर केंग की टेव और उसका जुन्ड दावत का लुद्फ उठाएगा जीब्रा का ये निवाला तो बस शुरुवाती लजसत है उस धेर से खाने की जो जगब दलते जुन्डों के मारा में पहुचने पर मिलने वाला है दूर इलाकाई गर्ष्ट पर निकले इन नरों को नसीब नहीं हुई जुन्ड को मिली वो सोगात लंबी बरसात की आखरी जड़ी तप्ती धर्ती में नई जान भूगती है पेट में खाना पहुचने के बाद जुन्ड फुर्सत पाकर एक दूसरे से सटकर आराम के पल बिता सकता है आप सीनाता ही तो मजबूती देता है जुन्ड को हाला कि उनकी नसों में एक ही खोन बहता है लेकिन ये मेल जोल ही है जो शेर्णियों को आपस में जोड़ कर एक मस्बूत ताकत और नरों के आँखों का नूर बनाता है बे मतलब नहीं है उनका ये लगाव एक टीम के नाते उनकी काम्याबी के लिए जरूरी है ये मौसम में बदलाव हवा में खुश्के लिया आता है और मारा सांस धा में माइग्रेशन के पहुचने का इंतिजार करता है किपूली अपना सारा वक्त किंकी ठेल और उसकी साथियों की सहबत में नहीं बिताता अपने लाके की गश्ट के लिए जुन्ड से दूर जाना होगा उसे इन लंबी कवायतों में वो और उसकी साथ ही अलग-अलग गाहों पर बढ़ते हैं लेकिन ऐसा वक्त भी आता है जब वो फिर आ मिलते हैं और नरम एहसासों से भरा होता है उनका ये मिलन शेर्नियों की तरह नरों का यूँ आपस में मिलना साजेदारी के उनके करारों को और मजबूती देता है इस बार कुछ पल मिलकर नर फिर अपने अपने उस काम पर आगे बढ़ते हैं जो शेर के नाते उनको करना होता है यानी जुन्ड के इलाके पर दावा बनाए रखना मारा नदी वो धारा है जो जीवन से सराबूर करती है इस हैरत अंगेज एकोसिस्टम को नदी ही है जो मारा के बदलते मौसम में किसी ना किसी मौके पर किसी ना किसी तरहा जीने के अंदास पर असर डालती है हर जीव के जुन नए मौसम के आगास की दस तक देता है मन्जर में उमीदों की बयार बह निकलती है नए ठिकानों की तरफ बढ़ने लगे हैं जानवर सरंगिटी से उत्तर की तरफ बढ़ते हुए विल्ड बीस्ट के जुन्ड जमा होने लगे हैं मारा नदी के मुहानों पर ये खिंचे चले आते हैं उनहरे भरे मन्जरों की कभी ना खत्म होने वाली तरफ से जो मौजूद हैं इन जो खिंभरी अर्चनों की उस उट जीब्र भी काबू कहां रख पाते हैं लालच पर और बस कुर्बान हो जाती हैं कई सिंदकियां दिमाग में सवार धुन की वचा से जुनून में डूबे जथे आगे बढ़ते जाते हैं और इधर जिंदकी देने वाली नदी मौत का कुवा बन जाती हैं और एक बार फिर मुर्दा खोर दावत उड़ाते हैं लेकिन लाखों फिर भी बढ़ते जाते हैं और काम्याब होते हैं और नदे किनारे घात लगाए बैठे खतरों से बच निकलने वाले विजेदा की तरह बढ़ते हैं उम्मीदे जगाते मैदानों की तरफ लेकिन उम्मीदे जड़ते हैं बहुत बड़ी तेमत चुकाकर नसीब हुई है उन्हें ये जन्नत कुछ थीदानों की तरह बड़ते हैं सासिज ट्री प्राइड के अलाके से होकर गुजरता है मारा की तरफ बढ़ते विल्ड बीस्ट का रास्ता और दाओ मारने को घात लगाए बैठी हैं शेहनिया इतनी दूर आ पहुंचे विल्ड बीस्ट भी चौकन में हैं दो दो हाथ के बिना घुटने टेकने का सवाल ही पैदा नहीं होता किंकी ठेल आगे बढ़कर अपने जुंड को याद दिलाती है कि शिकार कैसे करते हैं मैदाने जंग का मुआयना करती है वो और फिर दबे पाउं छुप जाती है सुनहरी घास की चादर में फिर एक छाया की तरहा उभर कर दबोच लेती है एक जानवर को इससे पहले कि वो जान पाए कि वो निशानी पर था खाने को काफी कुछ है अब फिर भी खुद बोजह ढोकर किंकी ठेव साफ कर देती है कि पहले कौन खाएगा अपने खाने का खुद इंतजाम करना होगा बाकी के जुन्ड को मिलकर शिकार में काम्याबी के आसार कई गुना बढ़ जाते हैं अंधीरा उतरने पर ये वाक्त है जब किसी परभक्षी की घजब की नजर उसे उसके शिकार और धर्ती पर रहने वाले तक्रीबन हर जानवर को अलग अलग रंगत में दिखाती है वो खुद दिखाई नई दे था वो खुद दिखाती है वो खुद दिखाती है रात के वक्त शेर खुद को अंधीरी की चादर में छुपाई रख सकते हैं और जब सामने खाने को इतना कुछ हो तो सौसज ट्री प्राइड खाली हाथ तो रही नहीं सकता वो खुद दिखाती है वो खुद एपदाई रहीं सकता वो खुद देंग वो खुद में खुद दिखाती है माइग्रेशन की सौगात साथ लाती है जुन्डों में अफरा तफरी का दौर जब मान्स की भूकी बिल्लियां ताक पर रख देती हैं इलाके के काहितों को सौसच ट्री प्राइड कभी हिस्सा था एक कहीं बड़े जुन्ड का लेकिन फिर दो शेर्नियों ने कुन्बे में दरार ढाल दी अपनी खुद की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए बच्चे पैदा करने की एक ही कोशिश में अलग्वा जुन्ड दो से छेका हो गया आसपास खुली जगा और भरपूर खाने की बदोलत बच्चे तेजी से बढ़ते कै अब ये कुन्बा अपने आप में एक ताकत बन गया है और अब अपनी हदों से आगे जा रहा है इन मनमौजियों के किपूली के सौसच ट्री अलाके में घुसपैट करने के बावजूद वो अपना दाइरा बढ़ा रहा है कश्ट के अपने जाने पहचाने अलाके से आगे जाकर नई जगहों पर अपना दावा कायम करते हुए इन जान हिस्सों की मिल्कियत अभी तै नहीं है लेकिन यहां का मालिकाना हक पाने के लिए किपूली को साबित करना होगा अपना दम खम कई मूर्चों पर एक आवारा नर अलग हुए जुण्ड की एक शेरनी पर डोरे डालता है जिसके जोश की महक महसूस करके कि पूली ठान लेता है कि चाहे जो हो वो उस नर की मन्शा पूरी नहीं होने देगा जल्दी ही उसकी असल गाबलियत अपना असर दिखा कर उसे दिलाती है उसका खास इनाम एक और मौका अपनी नसल को आगे बढ़ाने का और इसके जरीए नए रिश्टे बनाने का अल्डोनियो पाइक भाईयों की एक ताकतवर जोड़ी को भनक मिल जाती है कि पूली की घैर हाजरी की सौसज ठ्री प्राइड के इलाके को बेहफाज़त देख कर ये भाई आगे बढ़ते हैं और इस भरे पूरे इलाके पर अपना दावाज़त आते हैं वो कोशिश करते हैं अपने खुद के मेल बनाने की भाईयों में से एक को अपनी साथ मिलन करने की जूट देकर किंगी ठेर अपने जुन्ट की हुकूमत में बदलाव की सुकून भरी राह बनाती है माइग्रेशन का खत्म होना आगास करता है सौसेज ट्री प्राइड के दौर के खात्मे का लेकिन की पूली की नसल का नहीं उसकी विरासत तो बेह रही है उसके वारसों की नसों में आखरकार सौसेज ट्री प्राइड को काम्याबी मिली ये दो बच्चे जलक है इस कुन्बे के आने वाली कल की दूसरी बार बढ़ी है प्राइड की तादाद और नसरी में जुड़ती हैं चार नाजुक जिन्दगियां सौसेज ट्री प्राइड के लिए जिन्दगी हमेशा के लिए बदल गई है खुँखार मादा शिकारियों की इस टीम को अब अपना ध्यान खुद अपने हिफाज़त करने की जगा एक मा की तमाम जिम्मेदारियों की तरफ मोड़ना होगा अपने बढ़ते कुन्बे के लिए खाना जुटाना रोजाना की जिम्मेदारी है और जुन्दों के लौड जाने के बाद सौसेज ट्री प्राइड अपना ध्यान वापस भैसों के शिकार की तरफ मोड़ता है पिछली बार महीनों पहले निशाना बनाया था उन्होंने इतने बड़े शिकार को काम्याब होने के लिए मोड़चे पर एक जुट रहना होगा उन्हें कई कोशिशों के बाद समझाता है आगे बढ़ने का सबसे सही तरीखा और फिर कमाल दिखाता है उनका तजुर्बा लेकिन तए मालूम देती जीत में रोड़े अटका देता है बैसों के बचाओ दल का पूरी दमदारी के साथ आधम अखना शेर नए निशानों पर नजरें गड़ा कर फिर एक होते है और इस बार काम तमाम कर देते है नवंबर बीटता है दिसंबर आता है और हल्की फुल की बारिश खिली धूप के ज्यादा खुशक दिनों की राह बनाती है मौसम में बदलाओ के बावजूद सौसच ट्री शेर्नियों को बहुत काम है जुन्द में फिर एक बार जोश से सराबूर ये बच्चे जो बैदा हुए हैं भले ही इन में से कुछ ही बच्चे जिन्दा बचें लेकिन तब भी सौसच ट्री प्राइड की विरासत कायम रहेगी क्योंकि मारा की सौगातों पर पैदाईशी हक है उनका और इन में से हार एक अपनी नसल में सहेजे है जाबाज शेरों की इस हैरत अंगे समूह की कई खुबियाँ प्राइब कीざ ओुभी हर टे शेरों की बच्चे है झाल झाल मनजर तयार है सौसज ट्री प्राइट शेरों की नई पीड़ी की जिन्दगानिया जाबाज और दमदार किरदारों की बीच पन पेंगी कुन्बे का जीवन और मिलकर काम करना उन्हें आपस में जोड़ी रखेगा हर तरह के हालात में और ये शेर्णिया अपने काम में जुटी हुई है धल जाने में माहिर ये शेर्णिया उतनी ही जिम्मेदार माह होती है जितनी दिलेर ये शिकारी होती है ये दो एहम समझ है इनके उन्हें जरूरत होती है हर हालात का सामना करके अपने कुन्बे को सम्हालने और उन्हें बढ़ा करने में करने में जरूरत होती है फिलहाल कामान किंकी टेर के पास है जो बेखौफ रहकर अगवाई कर रही है वो सिर्फ नेता ही नहीं है वो बेहन है मौसी है और है जंग में माहिर और अब वो एक मा भी है और वो पूरी जान लड़ा देगी ये पक्का करने के लिए कि कायम रहने की उसकी विरासत उन में पहुँचे जिनकी वो परवरिश कर रही है कि यद्ट रहने की वो सिर्फ ये जड़ है कि यद्ट पूरी वो को वो गवड़ाई की वो बेहन लड़ा है झाल झाल